हाँ भाई स्टार्ट करते हैं फिर वर्ड। मेटिकुलस वर्ड आया था ओवर अटेंटिव के लिए। नेक्स्ट वर्ड है माइग्रेटरी। माइग्रेटरी, माइग्रेशन भी होता है, माइग्रेटरी भी होता है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपने सुना ही, बात करते हैं। वांडरिंग, वांडरिंग मीन्स भटकना भी होता है, भ्रमण करना भी होता है। जैसे माइग्रेटरी वर्ड्स, सॉरी बर्ड्स आती हैं, पक्षी आते हैं, चिड़ियाँ आती हैं, विदेश से वो यहाँ पर आती हैं। तो अच्छा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपने सुना होगा। जब हम किसी ए यूनिवर्सिटी से हमने किया, ए यूनिवर्सिटी से हमने डिग्री ली सपोज कीजिए, और हम हम बी यूनिवर्सिटी में एंटर करना चाह रहे हैं, तो यूनिवर्सिटी जो चेंज कर रहे हैं तो उसके लिए भी हमें माइग्रेशन सर्टिफिकेट, तो सेम वही वर्ड है माइग्रेटरी, माइग्रेशन सर्टिफिकेट वहाँ पे आपको देना होता है जब यूनिवर्सिटी चेंज होती है। क्लियर? तो वांडरिंग मीन्स भटकना। बहुत सारे पक्षी विदेशों से आते हैं यहाँ पर कुछ सीजन के अंदर, फिर चले जाते हैं, रिटर्न हो जाते हैं, तो उनको माइग्रेटरी, माइग्रेशन कह दो या माइग्रेटरी बर्ड्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड आएंगे mandate. Mandate, M A N D A T E. हाँ भाई, mandate means order of the people, order of the people, लोगों का आदेश, जनादेश, mandate. Mandate of the majority भी कह सकते हैं। जैसे मोदी जी की गवर्नमेंट को क्या मिला? मैंडेट मिला, लोगों का जनादेश, लोगों ने आदेश दिया, लोगों ने प्रेफर किया, पसंद किया कि आप गवर्नमेंट बनाइए, तो इसको मैंडेट कहा जाता है, जनादेश। लोगों का आदेश है कि आप गवर्नमेंट, सरकार की बागडोर संभालिए, सरकार को अपनी नीति के अनुसार चलाइए, इसको मैंडेट कहा जाता है, जनादेश। Clear? Next, moot, M double O T, moot, debatable, D E B A T A B L E, debatable means जिस पर आप चर्चा कर सकते हैं। कोई भी चीज़ है, वो कोई भी काम है, वो डिस्कशन के थ्रू होना चाहिए, ठीक है। डिस्कशन बहुत अच्छा माना जाता है जब सब लोग डिस्कस करें एंड आफ्टर डिस्कशन कोई डिसीजन लेते हैं तो बहुत ही प्रॉपर। सपोज कीजिए दस लोग हैं और आपस में दस के दस लोग अपने विचार विमर्श रखें, डिस्कस करें एंड आफ्टर that discussion, एक हेल्थी डिस्कशन के बाद एक डिसीजन जो लिया जाता है वो हमेशा मैच्योर होता है, वो हमेशा एक्सेप्टेबल होगा, किसी को भी उसमें कोई आपत्ति नहीं होगी।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट करते हैं magnitude. Magnitude, magnitude means greatness, महानता भी होती है, और एक्सटेंट, कहाँ तक, एक लिमिट होती है। मैग्नीट्यूड विस्तार भी कह सकते हैं, एक्सटेंट, उसकी छुट्टियां बढ़ गई, एक्सटेंट, वो जो एक्सटेंट वर्ड है वो ये, तो कहाँ तक फैलाव है, कहाँ तक उसका मैग्नीट्यूड है, तो उसको मैग्नीट्यूड कहा जाता है, एक्सटेंट या ग्रेटनेस, महानता। उसका जो इंप्रेशन है कहाँ तक फैला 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 हुआ है। नेक्स्ट करेंगे, ये कई बार आया भी, फिर भी लिख लेते हैं। मोनोटनी, मैं इसको बार बार लिखता रहता हूँ। मोनोटनी, मोनोटनी का मतलब एक तो बोर्डम, एक dullness, B O R E, boredom, dullness, यानी कि आलस्य। आलस्य, आलस्य से मतलब मेरा थोड़ा सा नीरसता से, आलस्य नहीं कहेंगे इसको, नीरस। आलस कब आएगा, जिसमें, जिस काम में आपको आलस कब आएगा, इस वे में कह सकते हैं आलस्य। उसमें कहते हैं जब हम उस काम में इंटरेस्ट नहीं लगते तो हम we start, हम उसमें थोड़ा सा आलस्य आने लगता है, जिसमें इंटरेस्ट ना हो। तो मोनोटोनी वही होता है, बोर्डम, डलनेस। जिस कोई मूवी देख रहे हैं आप, सपोज कीजिए you are watching movie and moving is monotony, boredom, dullness, तो आपको टायर्डनेस होने लगेगा, थकावट होने लगेगी, उसको कहा जाता है यहाँ पर मोनोटोनी। तो नीरस, चाहे वो मूवी हो, जीवन हो, उसको हम नीरस कहने की बात के लिए आता है। नेक्स्ट है militate. Militate, militate, work against, work against. Militant आपने सुना होगा, आतंकवादी जो हैं, वो आतंकवादी क्या करते हैं, सिस्टम जो चल रहा होता है, जो गवर्नमेंट का सिस्टम है, उसको फेल ये और साबित करने के लिए एक्टिविटी करते रहते हैं, वर्क अगेंस्ट द सिस्टम, जिससे कि ये हो जाए कि भाई ये जो सिस्टम है, प्रेजेंट जो सिस्टम है, गवर्नमेंट जो चला रही है, सब फेल है, बेकार है। ऐसी ही वो एक्टिविटी करते हैं डिस्टर्ब करने के लिए, सिस्टम को डिस्टर्ब करने के लिए मिलिटेंट एक्टिविटीज़ को चलाया जाता है। क्लियर? शांति को ख़त्म किया जाता है, ये आप कह सकते हैं। सही है। नेक्स्ट है Modicum, modicum small amount, small amount, modicum means small amount, यानी कि छोटी सी मात्रा, स्मॉल अमाउंट। इसको हम, अ, वैसे तो छोटी मात्रा मोडिकम कह दिया, छोटी रकम, अमाउंट कैश भी होता है, रकम, छोटी सी रकम। लेकिन अगर हम एक बात वर्ड आता है ऑन ए लार्ज स्केल या in a on a on a small scale, on a small scale, छोटे पैमाने पर, ऑन ए लार्ज स्केल, बड़े पैमाने पर। लेकिन मोडिकम का मतलब स्मॉल अमाउंट, छोटी सी रकम, मोडिकम छोटी सी स्मॉल अमाउंट। एक वर्ड पैटी वर्ड भी आता है, पैटी, छोटी छोटी पैटी, बहुत छोटे छोटे जो खर्चे होते हैं, पैटी एक्सपेंसेस, छोटी छोटी जो रकम होती है। नेक्स्ट है, हाँ भाई, next word myriad, M Y R I D, R I A D, M Y R I A D, myriad mean large number, large number, large number, जैसे मिरेड स्टार्स, स्टार्स भी क्या है, बहुत बड़ी संख्या में, मतलब आप उसे काउंट भी नहीं कर सकते इतनी बड़ी संख्या में। तो myriad, M Y R I A D, myriad, large number, ये सब इसके लिए आता है। Next word meddle person, meddle, meddlesome, sorry, M E double D L E, meddlesome, interfering, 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 meddlesome, meddle with भी सुना होगा आपने, मेडल के संग विद। तो मेडलसम एक ऐसे व्यक्ति जो हमेशा हस्तक्षेप करते रहते हैं, चीज़ों में अड़ंगा अड़ाते रहते हैं, ठीक, आपकी प्राइवेसी को नहीं रहने देते, उसको कहा जाता है मेडलसम, इंटरफेयरिंग, हस्तक्षेप करने वाले लोग, ठीक। नेक्स्ट है नेक्स्ट है मिसक्रिएंट। मिसक्रिएंट, चलो इसको थोड़ा वो करते हैं, मिसक्रिएंट। हाँ भाई, राउडी एलिमेंट, गुंडा तत्व, राउडी एलिमेंट, लड़ाकू तत्व, झगड़ालू तत्व, मिसक्रिएंट, उसको कहा जाता है राउडी एलिमेंट। ठीक, एक वर्ड है, एक वर्ड है martinet, M A R T I, martinet. Martinet strict disciplinarian, strict disciplinarian, बहुत ज़्यादा मार्टिनेंट है। मान लीजिए हमारे प्रिंसिपल की बात करें, our principal is martinet, तो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मार्टिनेट मीन्स बहुत ज़्यादा डिसिप्लिनियन को करने वाला व्यक्ति, उसको कहा जाता है मार्टिनेट। ठीक है, चलो इसको फिर इतना ही रखते हैं।